Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ गर्मियों के मौसम में ठंडक ठंडक देने वाली दो summer drink, जिसे मैं आज बनाऊँगी बहुत ही आसान तरीके से और बिल्कुल कम खर्च में। तो चलिए इस मज़ेदार से ड्रिंक को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं बनाऊँगी आज tarbuj ki sharbat. तो इसके लिए हमें चाहिए एक जार, और यहाँ पर मैंने कुछ तरबूज को काट कर इसके बीज को निकाल के रखा है। अब ये सारे तरबूज को जार में ले लेते हैं और इसके साथ ही इसमें डालते हैं थोड़ा सा काला नमक, थोड़ी सी सादा नमक और कुछ पुदीने के पत्ते और एक चम्मच मैंने यहाँ पे लिया है नींबू का रस। इसे डालने से भी इसका स्वाद बहुत अच्छा हो जाता है। और इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच चीनी और थोड़ा सा पानी, ठंडा पानी डालें और इसे कुछ आइस क्यूब डालकर ढक्कन को बंद करें और इसे चलिए ग्राइंड कर लेते हैं। तो लीजिए हमने शरबत को तैयार कर लिया। अब एक बर्तन लेते हैं और उसमें एक छन्नी लेकर सारे जूस को उसमें अच्छे से छान लेते हैं। तो सारे जूस को हमने अच्छे से छान लिया। अब छन्नी को करते हैं साइड और ठंडा ठंडा शरबत को सर्विंग करते हैं। तो हमने यह सबसे पहले सर्विंग ग्लास लिया, उसमें डाला थोड़ा सा तरबूज के कतरन, जिसे मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट के रखा है, और ठंडा ठंडा शरबत उसमें डालकर सर्व करते हैं। तो जार को हमने अच्छे से भर लिया। अब इसमें डालते हैं कुछ आइस क्यूब और फिर से इसमें डालते हैं तरबूज के कुछ कतरन और पुदीने के पत्ते से इसे गार्निशिंग करते हैं। तो लीजिए तैयार हो गया हमारा ठंडा ठंडा ड्रिंक। तो चलिए दूसरा ड्रिंक बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस शरबत को बनाया है कच्चे आम से, और ये कच्चे आम को मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, इसका छिलका और बीज को निकाल लिया है। और इसके साथ यहाँ पे मैंने लिया एक हरी मिर्ची और कुछ पुदीने के पत्ते, दो से तीन चम्मच यहाँ पर मैंने चीनी लिया है, थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा पानी डालकर इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। इसे ग्राइंड करते वक्त ज़्यादा पानी का इस्तेमाल ना करें, पानी इसमें हम बाद में मिलाएंगे, पहले इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये चलिए ग्राइंड हो गया है। अब इसे भी एक बर्तन में छन्नी लगाकर इसे अच्छे से छान लेते हैं। तो हमने इसे अच्छे से छान लिया। अब इसमें जो भी पल्प बचे हैं उसमें थोड़ा ठंडा पानी डालकर इसे भी अच्छे से ले लेते हैं और जो भी बचेगा उसे फेंक के नहीं, इसे चटनी बनाने के काम में आ सकता है, इसका आप चटनी बना लें। तो छन्नी को करते हैं साइड और एक सर्विंग जार लाते हैं और उसमें डालते हैं सबसे पहले कुछ आइस के क्यूब और कुछ मिंट्स के पत्ते जिसे तोड़कर अच्छे से उसमें डाल दें।
और सबसे पहले इसमें डालते हैं भुना हुआ जीरा का पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला और हमारे ठंडे ठंडे शरबत को इसमें डालते हैं और इसे डालकर अच्छे से करते हैं मिक्स। और इसे पुदीने के पत्ते से करते हैं गार्निशिंग। और लीजिए, तैयार हो गया हमारा ठंडा ठंडा kacche aam ka sharbat. तो आपको अगर हमारी ये दोनों शरबत पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसे लाइक करना और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो फिर से मिलते एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और पूरी रेसिपी देखने के लिए थैंक यू.